जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है इफिसियों की पत्री, उसका चौथा अध्याय और पद छब्बीसवां। वचन कहता है, क्रोध तो करो पर पाप ना करो, तुम्हारा क्रोध सूर्य अस्त होने तक बना ना रहे। धन्यवाद पिता परमेश्वर, आपका यह वचन अद्भुत है जो हमें बताता है कि हमें किस तरीके से अपने जीवन को जीना है, जो हमें बताता है कि हमें किस तरीके से आपके वचनों पर चलना है। क्रोध पाप में कब बदलता है मेरे भाई? जब हम क्षमा नहीं करते हैं, जब हमारे हम, जब हमारे अंदर क्षमा की भावना नहीं होती है, जब हमारे अंदर पश्चाताप की भावना नहीं होती है। क्योंकि पश्चाताप और क्षमा ही हमें बताता है कि हम कौन हैं। जब तक हम खुद अपने आप को नहीं जानेंगे तब तक हम पिता परमेश्वर को कैसे जानेंगे? हमें खुद को जानना जरूरी है ताकि हम पिता को जानें, हम परमेश्वर को जानें, उस पवित्रता को जानें, उस प्रेम को जानें जो परमेश्वर में है। क्योंकि परमेश्वर चाहता है वो प्रेम हम में बना रहे, इसलिए वो चाहता है कि क्रोध तो करो लेकिन पाप ना करो। अगर क्रोध तुम करते हो तो तुम्हारे अंदर क्षमा की भावना आनी चाहिए, तुम्हारे अंदर पश्चाताप की भावना आनी चाहिए। भजन संहिता 34 का 18वां पद कहता है कि यहोवा टूटे मन वालों के निकट रहता है और पश्चातापी आत्मा का उद्धार करता है। यहोवा हमेशा आपके निकट है मेरे भाई, हमेशा आपके करीब है। बस आप पश्चाताप करें, क्षमा, पश्चाताप की भावना रखें, क्षमा की भावना रखें और उसी पल वो आपके अंदर आएगा, उसी पल वो आपके अंदर आएगा। वो कहता है प्रकाशित वाक्य में कि मैं द्वार पर खड़ा हूं और दरवाज़ा खटखटाता हूं, जो दरवाज़ा खोलेगा मैं उसके अंदर आऊंगा और उसके साथ भोजन करूंगा। मेरे भाई, दरवाज़ा खोलने का मतलब क्या है कि जब आप पश्चाताप करेंगे, जब आप महसूस करेंगे, जब आप क्षमा मांगेंगे, जब आप उससे कहेंगे कि मैं गुनाहगार हूं, मैं दोषी हूं, मैंने क्रोध किया है और क्रोध से मैं छूट नहीं पाया हूं, जिस दिन आप उसके सामने अपने हाथों को फैलाएंगे, जिस दिन घुटनों को टेकेंगे, उस दिन द्वार खुलेगा और वो यीशु मसीह आपके अंदर आएगा। यस, वो महान है, वो महान पिता है, वो प्रेम है, वो प्रेम है और उसका प्रेम हम में बना हुआ है क्योंकि हम उसकी संतान हैं। दोस्तों, याद करिए, याद करिए उत्पत्ति में जब शैतान ने हव्वा को वरगलाया और वो फल खिलाया, हव्वा ने अपने पति आदम को खिलाया, लेकिन जैसे उसने वो फल खाया उसने महसूस किया कि उसने पाप किया है, उसने महसूस किया कि वो पाप उसके अंदर आया है, उसने महसूस किया वो नंगा है। पिता परमेश्वर वहां पर आए, यहोवा वहां पर आए, उन्होंने आवाज दी कि आदम कहाँ है तू, कहाँ है? उसने कहा कि मैं नंगा हूं पिता, मैं छुप गया हूं। दोस्तों, उसने क्षमा की भावना उसके अंदर नहीं आई, पश्चाताप की भावना उसके अंदर नहीं आई, उसने दोष लगाना शुरू किया। उसने कहा कि हे पिता, जो स्त्री को तूने मुझे दिया है उसने मुझे ये फल खिलाया है। मैं महसूस करता हूं, मैं महसूस करता हूं अगर आदम के अंदर क्षमा की भावना आती, पश्चाताप की भावना आती और वो पिता से कहता कि मैंने तेरी आज्ञा को नहीं माना, मुझे माफ कर, मुझसे गलती हो गई, मुझ पर कृपा कर, मुझ पर करुणा कर।
तो पिता उसे माफ कर देता। मुझे लगता है कि हमारा पिता बहुत करुणामयी है। हालेलुया। क्योंकि नीति वचन के सत्रहवें अध्याय में उसका तीसरा वचन क्या कहता है कि चांदी को परखने के लिए कुठाली और सोने के लिए भट्टी होती है, परंतु यहोवा हृदयों को परखता है। वो मेरा पिता, वो यहोवा, वो आपका परमेश्वर हमारे हृदय को परखता है कि हम उससे हृदय से कितना प्यार करते हैं, हमारे हृदय में उसके लिए क्या है, हमारे हृदय में अपने लिए क्षमा भावना है कि नहीं है, हमारे हृदय में उसकी पवित्रता है कि नहीं है, हमारे, हमारे हृदय में उसके लिए प्रेम है कि नहीं है। वो यही चाहता है, वो यही देखना चाहता है। इसलिए मेरे भाइयों, मेरे मित्रों, मेरे प्यारों, आओ आज हम वाचा बांधें, आज हम एक अहद करें कि हम कभी भी क्रोध नहीं करेंगे, क्योंकि हम क्रोध की संतान नहीं हैं, हम अपने परमेश्वर की संतान है और परमेश्वर प्रेम है। इसलिए हम वाचा बांधते हैं। आइए हम मिलकर प्रार्थना करते हैं। पिता परमेश्वर, धन्यवाद देते हैं तेरे इन वचनों के लिए, धन्यवाद देते हैं तेरी उपस्थिति के लिए, धन्यवाद देते हैं परमेश्वर तेरी बुद्धि के लिए, धन्यवाद देते हैं परमेश्वर। आज हम वाचा बांधते हैं कि हम अपने जीवन में कभी भी क्रोध नहीं करेंगे, क्रोध नहीं करेंगे ताकि Krodh Paap को जन्म दे, पाप को जन्म देता है। यस लॉर्ड, धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर, आपकी उपस्थिति के लिए धन्यवाद देते हैं परमेश्वर। आपकी कृपा दृष्टि हम पर बनी रहे, आपका आशीष हम पर बना रहे और इस वाचा के अनुसार हम चलें, ऐसी शक्ति, ऐसी बुद्धि हमें मिले। यीशु नासरत के नाम से मांगते हैं, आमीन, आमीन।